Good morning everyone. अब तक हम हमारे इंडस्ट्री इंडस्ट्रीज इन इंडिया वाला topic हम कवर कर रहे थे indian geography में। सेकंड लास्ट topic हमारा, इसके बाद हम सेंसस कवर करेंगे। इसमें ऑलरेडी हम दो लेक्चर कवर कर चुके हैं, ये इसका पार्ट थर्ड जिसमें हम एग्रीकल्चर बेस्ड इंडस्ट्रीज़ को कवर करेंगे। सबसे पहले आप मुझे कमेंट करके ये बताने वाले हो कि जो मेरी वॉइस है वो आपको क्लियर आ रही है या नहीं, या जो वीडियो है वो आपको क्लियर दिख रहा है नहीं। अगर सारी चीज़ें ओके हैं तो जल्दी से आप कमेंट करके बताइए, अदरवाइज़ हम करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले मैंने कल आपको बताया था इंडस्ट्रीज़ क्या होती हैं, इंट्रोडक्शन ऑफ इंडस्ट्रीज़ मैंने आपको पढ़ाया था, जिसमें मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज़ हमने ऑलरेडी कवर कर लिया। और कल मैंने आपको गैस बेस्ड इंडस्ट्री बताया था, उसका सीमेंट इंडस्ट्री मैंने आपको करवाया था, उसके बाद मैंने आपको काफ़ी सारे एमसीक्यू को करवाया था। ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको याद होंगे। <clears throat> अगर आपको कोई इशू है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, अदरवाइज़ आज हम हमारी इंडस्ट्रीज़ को स्टार्ट करते हैं। आज ये जो एमसीक्यू वगैरह है और जो मेंस के क्वेश्चन कल मैंने दिए थे वो मैं आपको अपलोड कर दूंगा। क्लियर? तो यहाँ पे जैसे ही आप जाओगे तो सबसे पहले जैसे आप जाते हो तो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ होती क्या हैं उनको आप समझने की कोशिश करते हो, आ, कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम इनको समझने की कोशिश करते हैं कि एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ होती हैं वो क्या होती हैं। तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि इंडियन एग्रीकल्चर के बारे में हमने पढ़ा था। जब इंडियन एग्रीकल्चर के बारे में मैंने पढ़ा था तो मैंने आपको बोला था कि जो प्राइमरी सेक्टर है वो हमेशा सेकेंडरी सेक्टर के लिए क्या करता है, रॉ मटेरियल प्रोवाइड करता है। तो जब रॉ मटेरियल अगर इंडस्ट्री के लिए एग्रीकल्चर प्रोवाइड कर रहा है तो वो क्या हो जाती हैं, एग्रीकल्चरल बेस्ड इंडस्ट्री हो जाती हैं। अब जैसे cotton industry, cotton textile industry है, इस इंडस्ट्री को जो आपके पास रॉ मटेरियल कौन सप्लाई करता है, आपके डायरेक्ट कॉटन कौन सप्लाई करता है, फार्मर सप्लाई करते हैं। तो ये क्या हो गई, एग्रीकल्चरल बेस्ड इंडस्ट्री। तो याद रखना ये सीधा ग्यारह नंबर का क्वेश्चन आपके मेंस में बन सकता है कि एग्रीकल्चरल बेस्ड इंडस्ट्रीज जो हैं उन पर आपको एक नोट लिखना है, या जो आपके पास problem and prospects in front of agricultural based industry, ऐसा क्वेश्चन बन सकता है। जो आपके पास कृषि आधारित उद्योग हैं, कृषि आधारित उद्योगों के लिए क्वेश्चन अति महत्वपूर्ण है, इसको आपको याद रखना पड़ेगा। अब हम देखते हैं कि कौन-कौन से उद्योग इसके अंतर्गत आते हैं, कौन-कौन सी इंडस्ट्रीज इसके अंदर में आती हैं। सबसे पहला कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, उसका वुलन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, सिल्क टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, पेपर इंडस्ट्री होती है और जूट टेक्सटाइल इंडस्ट्री होती है। तो अधिकतर सारी टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज जो हैं वो इसके अंदर में आती हैं और पेपर पल्प इंडस्ट्री जो होती है वो भी इसके अंडर में आती है। इसको आपको याद रखना है। इन्हीं इंडस्ट्रीज़ के बारे में हमें पढ़ना है और major industrial regions of India के बारे में आज हमें पढ़ना है। और आज हम कर लेंगे हमारे एग्रीकल्चर जो आपका इंडस्ट्रीज इन इंडिया को खत्म। तो हम देखते हैं सबसे पहले कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री।
ये जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है बड़ी पुरानी टेक्सटाइल इंडस्ट्री है। इवन आपको पता होगा कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है उस इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी कॉटन जो थे उसके अवशेष मिले थे। इसका मतलब इसकी जो हिस्ट्री है वो मानव सभ्यता से भी या मानव सभ्यता के तरह ही बहुत ही पुरानी है। लेकिन हम ये देखते हैं कि मॉडर्न टेक्सटाइल सबसे पहले कहाँ पे ओपन हुई थी, तो इंडिया में ब्रिटिशर्स ने सबसे पहले 1818 में फोर्ट ग्लॉस्टर में सबसे पहले जो मॉडर्न टेक्सटाइल है, मॉडर्न कॉटन टेक्सटाइल को लगाया था। Most important question for prelims, prelims के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको आपको याद रखना है कि प्रथम कॉटन जो उद्योग है भारत में कहाँ पे लगाया गया था, तो प्रथम कॉटन उद्योग भारत में सबसे पहले पश्चिम बंगाल कलकत्ता में फोर्ट ग्लास्टर में लगाया गया था। इस बात को आपको याद रखना है। फोर्ट ग्लास्टर अपने आप में एक बहुत महत्वपूर्ण बन जाता, महत्वपूर्ण नाम है, इसको याद रखना। अब उसका हम याद रखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, क्या ये इंडस्ट्री सक्सेसफुल रही? नहीं, ये इंडस्ट्री सक्सेसफुल नहीं रही, क्योंकि हमारे भारतीयों को सबसे पहले खादी पहनने की आदत थी, वो लोग ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना नहीं चाहते थे। 1818 शायद आपको याद होगा, शोषण का पीक पॉइंट यहाँ पे था। इसके बाद 1857 में रिवोल्ट हुआ। तो आपको याद रखना है, इस टाइम पे भले ही इंडस्ट्री लगा दी, लेकिन डिमांड ना होने के कारण ये इंडस्ट्री क्या हो गई, अनसक्सेसफुल हो गई। पहली सक्सेसफुल इंडस्ट्री किसने लगाई थी? एक पारसी एंटरप्रेन्योर थे सी एन डावर साहब, इन्होंने सबसे पहली इंडस्ट्री सक्सेसफुल की मैं बात कर रहा हूँ, क्लियर। सक्सेसफुल कहाँ पे लगाई गई थी? 1854 में बॉम्बे, जिसका नाम था बॉम्बे स्पिनिंग वीविंग कंपनी नाम से, क्लियर। तो याद रखना, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए फर्स्ट कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री या प्रथम कॉटन टेक्सटाइल जो उद्योग है कब लगाया गया था, फोर्ट ग्लास्टर में 1818 में लगाया गया था। और यहीं से आपका क्वेश्चन थोड़ा सा ट्विस्ट हो जाए कि पहला सफल कॉटन उद्योग जो है वो कब लगाया गया था, 1854 में। कहाँ पे लगाया गया था? मुंबई में लगाया गया था। वीडियो रुक रुक के आ रही है, वेट अजित,
तो भैया की बंद कर रहे
तो,
क्लास में चल रहा
तो हम क्लास एंड कर रहे हैं, ठीक है अजित, और देखना कितना टाइम है उसमें। एक मिनट रुक जाइए, अगर वीडियो पॉज होके आ रही है तो उसका सॉल्यूशन देख रहे हैं, अदरवाइज हमें हमारी क्लास को आज कैंसिल करना पड़ेगा।
क्लास
तो चलिए करते हैं क्लास को रिज्यूम। अब आपकी जो अब वीडियो एकदम है वो क्लियर आएगी, अगर कोई टेंशन हो तो अभी आप कमेंट करके बता सकते हो। अब वीडियो सही है जल्दी से कमेंट करके बताइए, अब शायद वीडियो सही हो गया होगा, वीडियो आपको क्लियर दिख रहा होगा। एक बार जल्दी से कमेंट करके बताइए, अगर आपका वीडियो है जो वो क्लियर हो गया है तो जल्दी से कमेंट करो और फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है उसके बारे में हम पढ़ रहे थे। तो सबसे पहला मैंने आपको बताया कि पहली मिल कब लगाई गई थी, 1818 में लगाई गई थी, फोर्ट ग्लॉस्टर में लगाई गई थी। उसका 1854 वाली जो आपके पास है वो आपको याद रखनी है, सी एंड डावर साहब को आपको याद रखना है, Bombay spinning and weaving mill को आपको याद रखना है। अब वीडियो पॉज तो नहीं हो रहा, चलिए ठीक है। तो हम देखते हैं कि जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है उस कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक होते हैं। सबसे पहला होता है रॉ मटेरियल, कच्चा माल। दूसरा होता है मार्केट से जो आपके पास, जो मार्केट है अगर वो पास होगा, proximity with the market. Next जो आपके पास है मॉइस्चर एंड what, जो वेदर है, वेदर में कितना ज़्यादा मॉइस्ट वेदर है, उसका कैपिटल, पैसा, ये सारी की सारी वही चीज़ें हैं। स्किल्ड और चीप लेबर, क्योंकि ये लेबर इंटेंसिव जो आपके पास वर्क होता है, यहाँ पे लेबर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। नेक्स्ट जो आपके पास है ट्रांसपोर्ट। अगर आपके पास ट्रांस, मैंने आपको ये सारी की सारी चीज़ें ऑलरेडी एक्सप्लेन कर रखी हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे इसलिए कर दिया कि अगर 5 मार्क्स में आएगा कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है उसको प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से होंगे, तो ये सारे के सारे कारक आपको याद रखने हैं। अब एक थोड़ी सी हिस्ट्री हम याद रखते हैं कि हमारी जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है ये स्टार्ट तो आपकी 1818 से हो गई थी, 1854। उसके बाद क्या हुआ था, उसके बाद फिर जब आज़ाद हुआ भारत तो आपको पता होगा भारत, इंडिया और पाकिस्तान दो टुकड़े हो गए थे। जो ईस्टर्न पाकिस्तान जो आपके पास है, यहाँ से बहुत बड़े बड़े दो इशू आपके बने थे इंडस्ट्रियल सेक्टर में, हमेशा आपको वो दोनों इशू याद रखने हैं। वो इशू क्या थे कि जैसे आप पाकिस्तान को देखोगे तो पाकिस्तान दो तरह से बना था, एक तो था ईस्टर्न पाकिस्तान और दूसरा आपके पास था वेस्टर्न पाकिस्तान। वेस्टर्न पाकिस्तान को आप पाकिस्तान कहते हो, ईस्टर्न को हम बांग्लादेश कहते हैं। ये ज्योग्राफिकल जो आपके पास लोकेशन है ये सबको याद होंगी। अब यहाँ से याद रखना कि ईस्टर्न पाकिस्तान में क्या हो गया, तो जो जूट प्रोडक्शन करने वाला एरिया था वो कहाँ पे था, ईस्टर्न पाकिस्तान में था, और जो वेस्टर्न पाकिस्तान में कॉटन प्रोडक्शन करने वाला एरिया था। जैसे ही पार्टीशन हुआ तो हमारा जो कॉटन प्रोड्यूसिंग प्रोड्यूस करने वाला जो एरिया था, जो कॉटन उत्पादन करने वाला जो क्षेत्र था, वो कहाँ पे चला गया, पाकिस्तान के पास। तो कच्चा माल पाकिस्तान के पास रह गया और इंडस्ट्री भारत के पास रह गई। तो एक बहुत बड़ा सेटबैक था 1947 का ये सेटबैक। कभी भी आपके पास अगर इंडस्ट्रीज में लिखने आता है कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री और जूट में, तो आप ये लिख सकते हो कि भारत के विभाजन के परिणाम स्वरूप इन दोनों इंडस्ट्रीज को बहुत ही ज़्यादा धक्का लगा था। कारण क्या था, क्योंकि एक का कच्चा माल बांग्लादेश में रह गया, दूसरे का कच्चा माल पाकिस्तान में रह गया, और कच्चे माल की सप्लाई ना होने के कारण ये दोनों इंडस्ट्री बहुत ही ज़्यादा प्रभावित हुई। क्लियर, रॉ मटेरियल की डिफिशियंसी के कारण ये जो इंडस्ट्रीज़ हैं इनमें बहुत ही ज़्यादा बुरा प्रभाव पड़ा, इस बात को आपको याद रखना है। अब हम देखते हैं कि जो आपकी कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ है, ये इंडस्ट्री कहाँ कहाँ पे है भारत में, इसका डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ पे।
तो जैसे ही आप जाओगे कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री का डिस्ट्रीब्यूशन को देखोगे तो सबसे पहले हम जाते हैं महाराष्ट्र की तरफ। अब महाराष्ट्र में मैंने आपको बताया कि जो फर्स्ट सक्सेसफुल कॉटन मिल कहाँ पे लगाई गई है, महाराष्ट्र में लगाई गई है। तो यहाँ पे कुछ सेंटर्स हैं, इन सेंटर्स में सबसे पहला सेंटर जो आपको याद रखना है वो मुंबई याद रखना है। मुंबई को हम कॉटनोपॉलिस ऑफ इंडिया या कॉटन कैपिटल ऑफ इंडिया भी बोलते हैं। याद रखना, कॉटनोपॉलिस सीधा पूछा जाता है या कॉटन कैपिटल ऑफ इंडिया पूछा जाता है तो वो क्या कहलाती है, मुंबई। इसके अलावा कौन कौन से सेंटर हैं, सोलापुर, कोल्हापुर, पुणे जो आपके पास है, ये सारे के सारे सेंटर, नागपुर, सतारा, वारधा, इनमें दो या तीन कोई भी याद रख लेना। मुंबई प्राइमरली आपको याद रखना है, बाकी तो शायद आपको याद होंगे सोलापुर, कोल्हापुर, ये सब। कोल्हापुर की चप्पल बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, शायद आपको पता होगा। तो इनमें से जो जो तीन चार आपको याद हो रहे हैं उनको याद रख लो। अमरावती, वारधा, वारधा, ये सारे के सारे कुछ तीन चार आप याद रख लो, सारे के सारे आपको याद नहीं रखने। बस इसमें याद मुंबई रखना है, ये आपका की पॉइंट है, इसको कभी मिस नहीं करना। पहला आपके पास हो गया। दूसरा अगर हम जाके देखते हैं, दूसरा है आपका गुजरात। जैसे आप गुजरात जैसे आप गुजरात में जाते हो तो गुजरात में अहमदाबाद है। अहमदाबाद को हम क्या बोलते हैं, मैनचेस्टर ऑफ इंडिया बोलते हैं या बोस्टन ऑफ द ईस्ट बोलते हैं। अब ये मैनचेस्टर जो था, यहाँ पे सबसे पहले इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को स्टार्ट किया गया था। सबसे पहले इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को स्टार्ट किया गया था मैनचेस्टर ग्रेट ब्रिटेन में। अगर आप जाओगे तो यहाँ पे कॉटन टेक्सटाइल का प्रोडक्शन सबसे पहले स्टार्ट हुआ था। इसकी वजह से वर्ल्ड में अगर कहीं पे भी cotton textile production modern era में स्टार्ट होता है मास में, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, मैनचेस्टर बोल देते हैं। मतलब सर्वाधिक जो आपके पास सूत उद्योग है जहाँ पे उत्पादित होता है, उस उत्पादन को हम क्या बोलते हैं, मैनचेस्टर बोलते थे। और यही जो स्टार्ट हुआ था यूएसए की अगर हम बात करते हैं तो यूएसए में बोस्टन नाम के शहर में ये स्टार्ट हुआ था, बोस्टन टी पार्टी के नाम से शायद आपको याद होगा। तो मैनचेस्टर कहाँ पे है, ये आपका यूनाइटेड किंगडम में है। बोस्टन कहाँ पे है, यूएसए में है। तो ये दोनों जहाँ पे कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री स्टार्ट होती है उसको हम इसकी उपमा दे देते हैं। तो आपको याद रखना है कि जो अहमदाबाद है गुजरात का, उसको हम क्या बोलते हैं, मैनचेस्टर ऑफ द इंडिया या बोस्टन ऑफ द ईस्ट बोलते हो। इसके अलावा सूरत जो आपके पास है, वडोदरा है, भरूच है, भावनगर है, नांदेड़, ये सारे के सारे जगह हैं, ये सारी की सारी जगह गुजरात में पॉपुलर हैं। दो तीन कोई भी याद रख लो, जो भी आपको याद रखना है, भूलना क्या नहीं है, अहमदाबाद आपको नहीं भूलना। नेक्स्ट चलते हैं हम हमारे तमिलनाडु की तरफ। जैसे आप तमिलनाडु की तरफ जाओगे, साउथ इंडिया में जैसे हम पहुंचे तो साउथ इंडिया में याद रखना कॉटन कम पॉपुलर है और जो आपके पास सिल्क इंडस्ट्री है वो ज़्यादा पॉपुलर है। इस बात को आपको याद रखना है। कारण क्या है, क्योंकि सिल्क को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती और कॉटन को पानी की ज़्यादा ज़रूरत होती है, और साउथ इंडिया इक्वेटर के पास होने के कारण वहाँ पर एवेपोरेशन ज़्यादा होता है, पानी कम होता है। जैसे हम तमिलनाडु के पास जाते हैं, यहाँ पे याद क्या रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट सेंटर जो आपको याद रखना है वो है कोयम्बतूर। कोयम्बटूर आपको याद रखना है। इसे हम क्या बोलते हैं, मैनचेस्टर ऑफ साउथ इंडिया बोलते हैं। क्लियर, क्या बोलते हैं, मैनचेस्टर ऑफ साउथ इंडिया। क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा साउथ इंडिया में कॉटन टेक्सटाइल का प्रोडक्शन किया जाता है। इसके अलावा अगर आप जाते हो सेलम, तूतीकोरिन, मदुरई, ये सारे के सारे जो एरियाज हैं कॉटन टेक्सटाइल के लिए जाने जाते हैं। अगेन वही वाली बात, एक दो याद रख लेना, कोयम्बतूर बिल्कुल भी नहीं भूलना। उसके बाद हम चलते हैं हमारे उत्तर प्रदेश योगी आदित्यनाथ के यहाँ।
तो इनके पास हमें क्या याद रखना है, इनके पास जो आपको याद रखना है वो है कानपुर। कानपुर को आपको याद रखना है। कानपुर वैसे तो लेदर इंडस्ट्री के लिए जाना जाता है, लेकिन अगर हम उत्तर प्रदेश में देखेंगे तो सर्वाधिक जो मिले हैं उत्तर प्रदेश में कानपुर में लगी हुई हैं, इसलिए हम क्या बोलते हैं इसे मैनचेस्टर ऑफ नॉर्थ इंडिया। अब तीन मैनचेस्टर आपके पास हो गए, एक मैनचेस्टर ऑफ इंडिया हो गया, एक मैनचेस्टर ऑफ नॉर्थ इंडिया हो गया, एक मैनचेस्टर ऑफ साउथ इंडिया हो गया। तो ये तीनों अलग अलग हैं। Manchester of South India Coimbatore है, मैनचेस्टर ऑफ नॉर्थ इंडिया क्या हो गया आपका कानपुर, और मैनचेस्टर ऑफ इंडिया कौन सा हो गया अहमदाबाद, और कॉटनोपोलिस कौन सा हो गया आपका मुंबई हो गया। ये सारी की सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट चलते हैं हम हमारे कर्नाटका के पास। तो कर्नाटका याद रखना कि मेजर सेंटर नहीं है कॉटन प्रोडक्शन के लिए, लेकिन फिर भी इसका नाम आता है। सबसे ज़्यादा सिल्क प्रोडक्शन कहाँ पे होता है, कर्नाटका में होता है। तो बेंगलुरु, बेलगांव, बेंगलुरु, चित्रदुर्ग, गुलबर्गा, मैसूरू, ये सारे के सारे सेंटर्स हैं जहाँ पे प्रोडक्शन किया जाता है। आप याद रख लो मैसूर के लिए, गुलबर्गा के लिए, और जो चित्रदुर्ग है, ये सारे के सारे आप याद रख सकते हो। दो या तीन नाम आपको यहाँ पे याद रखने हैं। तो यहाँ पे आप पहुंचे। अब उसके बाद हम चलते हैं हमारे मध्य प्रदेश की तरफ, क्योंकि हम mppsc की तैयारी कर रहे हैं अधिकतर पर्सन। तो मध्य प्रदेश में कौन कौन से सेंटर हैं, तो मध्य प्रदेश में आपने देखा होगा ग्वालियर टेक्सटाइल का बहुत ज़्यादा वुवन कपड़ा आता है, तो ग्वालियर एक बहुत पॉपुलर सेंटर है। उसके बाद इंदौर जो आपकी फाइनेंशियल कैपिटल है, और उसके बाद अगर आप जाओगे मंदसौर, देवास, उज्जैन, नागदा है, और उसके बाद भोपाल है, जबलपुर, रतलाम, ये सारे के सारे एरिया हैं जहाँ पे कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री कंसंट्रेटेड है। तो अधिकतर ये जो इंडस्ट्री है मध्य प्रदेश के हर एक भाग में कंसंट्रेटेड है। एक दो नाम आप याद रख लो कि सबसे पहला जो आपके पास ग्वालियर हो गया, देवास हो गया, नागदा हो गया, ये सारे के सारे ये दो तीन नाम हैं, इनको आपको याद रख लेना है, ताकि अगर क्वेश्चन पूछा जाए मध्य प्रदेश में कॉटन टेक्सटाइल सेंटर कौन से हैं, तो ये सारे के सारे cotton textile centre Madhya Pradesh में। नेक्स्ट चलते हैं हम हमारे राजस्थान की तरफ। राजस्थान में जो आपके पास है कोटा, जयपुर, श्रीगंगानगर, भावनगर, उदयपुर, ये सारे के सारे सेंटर हैं। बट राजस्थान में याद रखना, राजस्थान वुल प्रोडक्शन के लिए जाना जाता है। वुलन टेक्सटाइल का नाम आए तुरंत राजस्थान पे पहुंच जाओ। अगर ऐसे ही अगर लेदर इंडस्ट्री का नाम आए तो तुरंत हमें कहाँ पे पहुंच जाएं, लेदर इंडस्ट्री का अगर नाम आता तो कानपुर पे पहुंच जाओ। नेक्स्ट चलते हैं वेस्ट बंगाल। इसको शामिल मैंने इसलिए किया है क्योंकि आपने अगर हिस्ट्री पढ़ी है तो यहाँ पे अगर आप आओगे तो मुर्शिदाबाद में कुछ जो बुनकर थे उन्होंने अपने हथेलियों को काट दिया था, अपने अंगूठों को काट के ब्रिटिशर को टैक्स के रूप में दे दिया था, इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। वेस्ट बंगाल सबसे पहले यहाँ से आपकी मॉडर्न मिल की स्टार्टिंग जरूर हुई थी, लेकिन सक्सेसफुल नहीं हो पाया। कारण क्या था, क्योंकि यहाँ पे उस टाइम पे रॉ मटेरियल उपलब्ध नहीं था, यहाँ पे जो आपके पास है ब्लैक सॉइल उपलब्ध नहीं है। तो ये हो गया आपका कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री। अब इसको हम समराइज करने की कोशिश करते हैं कि आप पाँच या पाँच या ग्यारह मार्क्स में आपका आंसर कैसे लिखोगे और प्रीलिम्स और मेंस के क्वेश्चन कैसे बनते हैं, उसको हम यहाँ पे करने की कोशिश करते हैं दो मिनट में विंड अप। यहाँ पे आप देखोगे कि सबसे पहला प्रीलिम्स का क्वेश्चन यही बन सकता है कि कब स्टार्टिंग हुई थी, ये दोनों डेट्स आपको याद रखनी है। उसका जो प्रीलिम्स का क्वेश्चन है वो कहाँ से बन सकता है, ये जो कॉटनोपोलिस, ये तीन सिटीज जो मैंने आपको बताई हैं, एक तो मेरी मुंबई थी जिसको हम कॉटनोपोलिस ऑफ इंडिया बोलते हैं, दूसरा आपके पास जो था वो अहमदाबाद था जिसे मैनचेस्टर ऑफ इंडिया बोलते हो, नेक्स्ट कानपुर था और नेक्स्ट कोयम्बतूर था। ये कई बार क्वेश्चन बन चुके हैं और ये हमेशा क्वेश्चन आते रहेंगे, सीधा का सीधा इनको आपको रट्टा मार लेना है। अब मेन्स में क्वेश्चन कैसा बनता है, what are the various ऐसे कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ के फॉर्मेशन में या कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को लगाने में हेल्प करते हैं, तो ये सारे के सारे फैक्टर्स हैं। क्लियर। और इस तरह से कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री आपको दिखाई देती है। इसके बाद कई बार क्वेश्चन बनता है कि कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज जो है उसके प्रॉब्लम, प्रॉस्पेक्ट्स और उसका इंपॉर्टेंस आपको बताना है। तो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री का इंपॉर्टेंस में आपको ये लिखना है कि सबसे ज़्यादा जो रोजगार है, जैसे आप देख लो अपने आप को कि बेरोजगार बैठे हुए हैं हम, तो सबसे ज़्यादा रोजगार किस इंडस्ट्री से प्राप्त होता है? कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री से सबसे ज़्यादा रोजगार प्राप्त होता है। और खासकर ये रोजगार किसको मिलता है? जो घर में बैठी हुई फीमेल्स होती हैं उनको, क्योंकि वो ज़्यादा कम्यूटेशन नहीं कर पाती, एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा पाती, तो उनको इजीली अवेलेबिलिटी होती है एम्प्लॉयमेंट की, उनको घर बैठे यहाँ पे काम मिल जाता है। इसलिए कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। विकसित कहाँ पे होती है? जहाँ पे ब्लैक सॉइल होती है वहाँ पे ये कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री विकसित होती है। हमेशा याद रखना, क्योंकि ब्लैक सॉइल को रेगुर सॉइल बोलते हैं, यहाँ पे जो कॉटन है उसका प्रोडक्शन किया जाता है और कॉटन प्रोडक्शन के साथ ये इंडस्ट्री बहुत ही ज़्यादा ऐसे क्षेत्रों में ही विकसित होती है। तो ये सारी की सारी बातें अब आपको गई याद। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट इंडस्ट्री की तरफ। कोई भी दिक्कत हो बीच में आप बोल सकते हो। नेक्स्ट जो इंडस्ट्री है उसे हम बोलते हैं जूट इंडस्ट्री। अब जैसे जूट इंडस्ट्री के पास जाओगे तो मैंने आपको जूट प्रोडक्शन ऑलरेडी मिनरल जो आपके पास एग्रीकल्चर है वहाँ पे कराया था, तो कुछ नहीं करना, बस उसको कंबाइन कर दो, इंडस्ट्री आपको तुरंत याद हो जाएगी। अब उसको हम कंबाइन कैसे करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। जूट कुछ इस तरह से दिखता है और ये जो जूट होता है इसको हम ये गोल्डन कलर के कारण इसे हम क्या बोलते हैं, गोल्डन फाइबर बोलते हैं। और इसके प्रोडक्शन को बढ़ाने वाली जो रेवोल्यूशन है उसे हम क्या बोलेंगे, गोल्डन फाइबर रेवोल्यूशन। ये हो गया आपके रेलवे का क्वेश्चन। आरआरबी में एक बार क्वेश्चन आया था कि गोल्डन फाइबर रेवोल्यूशन का संबंध किससे है, तो गोल्डन फाइबर रेवोल्यूशन का संबंध किससे है, जूट प्रोडक्शन को बढ़ाने से। एक और बात याद रखना, गोल्डन रेवोल्यूशन जो है उसका संबंध किससे है, हॉर्टिकल्चर क्रॉप को बढ़ाने से है। इस बात को आपको याद रखना पड़ेगा। जूट होता कहाँ पे है, तो सबसे पहले याद रखना जहाँ पे ह्यूमिडिटी बहुत ही ज़्यादा होती है, अलूबियल सॉइल होती है, वहाँ पे क्या होता है, जूट का उत्पादन किया जाता है। अब उसके बाद हम याद रखते हैं कि जूट में होती है रेटिंग नाम की प्रोसेस। रेटिंग नाम की प्रोसेस मतलब का क्या होता है कि ये जो जूट होता है ये बड़े बड़े गन्ने के जैसे आपकी बड़ी बड़ी फसल के रूप में होता है। इसको हम कट करते हैं, कट करने के बाद इसका एक पूरा बंडल बनाते हैं, इस बंडल को हम जाके नदी में डाल देते हैं, नदी में ये फूलता है, फूलने वाली जो प्रोसेस होती है उसको हम क्या बोलते हैं, रेटिंग प्रोसेस। कई बार सीधा पूछ लिया जाता है कि रेटिंग प्रोसेस का संबंध किससे होता है, तो जो जूट है, जूट उत्पादन में जो थ्रेड निकालने की प्रोसेस होती है उसको हम क्या बोलते हैं, रेटिंग बोलते हैं। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि विश्व में जो जूट इंडस्ट्री है, भारत वहां पे कहां पे है, तो विश्व में सर्वाधिक जूट इंडस्ट्री में लीड करने वाली कंट्री कौन सी है, इंडिया ही है। तो India is the leading producer of the jute. और याद रखना कि इसका कॉम्पिटिटर कौन है, इसका इंडिया का कॉम्पिटिटर है बांग्लादेश, इंडिया कॉम्पिटिटर है चाइना और थाईलैंड, ये तीन कॉम्पिटिटर इंडिया के। लेकिन हमेशा याद रखना कि मत रहना तुम धोखे में, क्योंकि हम हमेशा आगे रहेंगे, इंडिया हमेशा आगे रहेगा, क्योंकि हमारे पास क्या है, जो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कैपेसिटी है। लेकिन आपको एक बात याद रखना पड़ेगा, अगर इंडिया लीडिंग प्रोड्यूसर है तो इंडिया में कौन-कौन से स्टेट्स हैं जो लीडिंग प्रोड्यूसर हैं। तो सबसे पहले आप जाओगे तो वेस्ट बंगाल नाम का स्टेट, असम, उड़ीसा, बिहार, उत्तर प्रदेश, ये सारे के सारे जो स्टेट्स हैं ये लीडिंग प्रोड्यूसर स्टेट्स हैं। अब एक बार जाके इसका डिस्ट्रीब्यूशन मैं आपको बता देता हूँ कहाँ कहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन है। तो यहाँ पे अगर आप जाओगे कि जहाँ पे डेल्टा एक रीजन्स हैं, ये कौन सा हो गया, सुंदरबन डेल्टा। यहाँ पे अगर आप जाओगे तो ये कौन सी होगी, ब्रह्मपुत्र नदी। यहाँ पे अगर आप जाओगे तो ये होगा गोदावरी डेल्टा, उसके बाद कृष्णा डेल्टा और उसके बाद कावेरी डेल्टा। तो ये सारे के सारे जो डेल्टा एक रीजन है, इन रीजन्स में जो जूट है उसका उत्पादन किया जाता है और यहाँ पे भी उत्पादन किया जाता है तराई वाले क्षेत्र में। तो यहाँ पे सर्वाधिक जूट का, जूट का उत्पादन है उसका किया जाता है। इसकी वजह से इंडस्ट्रीज भी यहीं पे लगी हुई हैं। और पहली मॉडर्न इंडस्ट्री, ये याद रखने वाला पॉइंट आ गया कि पहली मॉडर्न जूट इंडस्ट्री कहाँ पे लगाई गई थी, रिसरा में, वेस्ट बंगाल में लगाई गई थी। क्लियर, रिसरा वेस्ट बंगाल में कब लगाई गई थी, 1855 में लगाई गई थी। याद रखना 1855 में सबसे पहली मॉडर्न जूट इंडस्ट्री को लगाया गया था। और कहां पे लगाया गया था, रिसरा में लगाया गया था। ये सीधा रटने वाला फैक्ट है क्योंकि ये प्रीलिम्स में पूछा जाता है। और इंडिया में सबसे ज़्यादा जो जूट टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो कहाँ पे है, वेस्ट बंगाल में ही है। सबसे ज़्यादा जूट प्रोडक्शन कहाँ पे होता है, वेस्ट बंगाल में ही होता है। अब उसका एक और बात आपको याद रखनी है कि वेस्ट बंगाल में जूट प्रोडक्शन हो गया। अब जैसे मैं प्रॉब्लम एंड प्रॉस्पेक्ट्स की बात करता हूं तो प्रॉब्लम मैंने आपको पहले ही बताई थी कि जो बांग्लादेश जब बना था तो जूट प्रोड्यूसिंग एरिया कहां पे चले गए, बांग्लादेश में। अभी प्रेजेंट में आप जाके देखोगे तो बांग्लादेशी इमिग्रेंट लेबर का हम इशू फेस कर रहे हैं। इसका मतलब बांग्लादेश में जो लेबर है वो भी क्या है, बहुत ज़्यादा सस्ती है। आपके जैसे फालतू लोग बहुत ज़्यादा हैं बांग्लादेश में। खैर आप लोग फालतू नहीं है, कम से कम लॉकडाउन में पढ़ाई कर रहे हो, इसका मतलब सीरियस हो। तो यहाँ पे जैसे हम बात करते हैं तो यहाँ पे लेबर भी है, यहाँ पे रॉ मटेरियल भी है, यहाँ की गवर्नमेंट टेक्सटाइल को बढ़ावा भी दे रही है। इसकी वजह से जो बांग्लादेश है वहाँ से भारत को सीधा का सीधा कॉम्पिटिशन फेस करना पड़ रहा है। ये बहुत बड़ा चैलेंज है, challenge with the Bangladesh jute. Clear. अब हम जाके देखते हैं कि प्रेजेंट में जो कंटेक्स्ट क्या है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2018-2019 के नोटिफिकेशन में एक नोटिफिकेशन निकाला था जिसके अंडर बोला था कि जो फूड ग्रेन्स होते हैं, जो खाद्यान्न होते हैं, जो पीडीएस में आपके पास आते हैं, उनमें शत प्रतिशत पैकेजिंग किससे होनी चाहिए, जूट से। और जो शुगर होती है, शक्कर, उसमें 20% पैकेजिंग किससे होनी चाहिए, जूट से होनी चाहिए। मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया खुद ही क्या करना चाहती है, जूट का प्रोडक्शन बढ़ाना चाहती है। और रिसेंटली आपने देखा होगा करंट अफेयर में कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो पॉलीथीन है उस पर बैन लगा दिया था, जो पॉलीथीन कैरी बैग या single use polythene carry bag से उन पर बैन लगा दिया था। तो अपने आप में ये इंडस्ट्री लाइमलाइट में आ गई थी और इतना ज़्यादा लाइमलाइट में थी कि कई बार ऐसे इंस्टेंस देखने को मिले कि बांग्लादेश का जो जूट है भारत में एक्सपोर्ट किया जा रहा था, इलीगली स्मगल किया जा रहा था, क्योंकि भारत में जूट में, भारत का जो जूट था उसमें बहुत ज़्यादा कमी आ गई थी, क्योंकि इंडिया में डिमांड बहुत ज़्यादा है, प्रोडक्शन इतना ज़्यादा नहीं हो रहा। तो यहाँ पे आपको याद क्या क्या रखना है कि जो जूट इंडस्ट्री है वो किस किस चीज़ों पे डिपेंड करती है। रॉ मटेरियल इंटेंसिव इंडस्ट्री है, जहाँ पे रॉ मटेरियल होगा वहाँ पे इसका प्रोडक्शन होगा। रॉ मटेरियल कहाँ कहाँ पे होता है उसके लिए एग्रीकल्चर वाला लेक्चर जरूर जाके देखना। उसके बाद हमने देखा कि पहली मिल आपके पास कहाँ कहाँ पे लगी, कहाँ पे लगी थी, रिसरा वेस्ट बंगाल में। वर्तमान में कहाँ कहाँ पे मिल लगी हुई है, वेस्ट बंगाल में मिल लगी हुई है। उसके बाद अगर आप जाओगे तो आंध्र प्रदेश में कृष्णा गोदावरी डेल्टा में मिल लगी हुई है, तमिलनाडु में कुछ मिल्स हैं और बिहार में मिल्स हैं। सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ पर किया जाता है, वेस्ट बंगाल राज्य में किया जाता है। और अगर रिसेंट पर्सपेक्टिव के हिसाब से हम देखें तो भारत सरकार के द्वारा बहुत ही ज़्यादा जूट को बढ़ावा दिया जा रहा था। शत प्रतिशत जूट पे जो आपके जूट का प्रयोग जो फूड ग्रेन्स आपके पास होता है खाद्यान्न के पैकेजिंग में, और 20% जो है शुगर की पैकेजिंग में यूज़ करने के रिकमेंडेशंस आए थे। और उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो सिंगल यूज्ड जो पॉलीथिन है उसको बैन करने से सबसे ज़्यादा फायदा किसका हुआ, जो आपके जूट टेक्सटाइल इंडस्ट्री है उसका हुआ था। तो ये सारे प्रॉब्लम प्रॉस्पेक्ट्स हैं जूट टेक्सटाइल इंडस्ट्री के। अब आपको याद रखना पड़ेगा कि जूट टेक्सटाइल इंडस्ट्री ज़्यादा डेवलप क्यों नहीं हो पा रही, जो आपके पास इसका कंपटीशन सीधा का सीधा किससे होता है, पॉलीथीन इंडस्ट्री से होता है। जो पॉलीथीन है उससे सीधा कंपटीशन अगर इसका होता है तो अगर पॉलीथीन जो है इसकी ड्यूरेबिलिटी ज़्यादा होती है, लंबे टाइम तक चलती है, और ये सबसे बड़ी बात ये क्या होती है, वाटर रेजिस्टेंस होती है। जूट अगर आप देख रहे हो रेनकोट बना लोगे जूट का तो जितनी जितनी बारिश में आप नहीं भोगोगे उससे ज़्यादा भीगे रहोगे तो आप बीमार और पड़ जाओगे। तो जूट से ऐसी चीज़ों को नहीं बनाया जा सकता। क्लियर। अब हम जाके देखते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या कर रही है, जो जूट है उसको प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए जूट टेक्नोलॉजी मिशन है उसकी शुरुआत करी गई थी। कब करी गई थी, दो हज़ार सोलह, दो हज़ार छह में इसकी शुरुआत करी गई थी, जिसमें अलग अलग मिशन मोड में लेके आया गया था। सबसे पहला गवर्नमेंट ने बोला कि हम टेक्नोलॉजी है जो पुरानी टेक्नोलॉजी है उसको हम क्या करेंगे, हटा के नई टेक्नोलॉजी लेके आएंगे, रिसर्च एंड डेवलपमेंट यहाँ पे करेंगे। तो ये हर एक रामबाण है, कोई भी मिशन में ये बात करी जाती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हमेशा इस बात को करती रहती है। अब उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने दूसरी बात क्या बोली कि जो जैसे बांग्लादेश में रॉ जूट मटेरियल जो रॉ जूट है उसको प्रोडक्शन वाले एरिया चले गए थे, तो हम हमारे भारत में रॉ जूट प्रोडक्शन एरिया को हम बढ़ाएंगे। तीसरी बात क्या करी गई कि जो जो जूट का प्रोडक्शन कर रहे हैं उनको हम मार्केट मार्केट जो होती है उसकी लिंकेजेस को हम प्रोवाइड करेंगे। और उसके बाद हमने क्या बोला कि हमारे जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनको हम उनको हम मॉडर्नाइज करने की कोशिश करेंगे। All in all government of India ने एक ही बात करी गई है। बात क्या करी कि प्रॉब्लम क्या है आपकी, रॉ मटेरियल की है। बांग्लादेश से रॉ मटेरियल आता है, कभी-कभी वो मना कर देते हैं, नहीं दे रहे, हमारी इंडस्ट्री के लिए ज़रूरत है, तो रॉ मटेरियल, उसका इसको प्रोसेस करने के लिए जो पुरानी टेक है उसको हम हटा के नई टेक्नोलॉजी लेके आएंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, जब टेक्नोलॉजी से प्रोसेस हो गया तो आपके पास जो मार्केट है उस मार्केट को हम लेके आएंगे, मार्केट इज लिंक प्रोवाइड करेंगे। उसके बाद हमने क्या बोला, इन सबको फैसिलिटेट करने के लिए हम हमारी हर एक जो सिस्टम है उसको मॉडर्नाइज करने की कोशिश करेंगे। ये क्या था, जूट टेक्नोलॉजी मिशन था। अगर आपके पास क्वेश्चन ऐसा बनता है, क्योंकि अभी जो पैकेजिंग इंडस्ट्री है उसमें जूट की बहुत ज़्यादा न्यूज़ आई थी, क्वेश्चन अगर बन गया मेंस में कि नेशनल जूट टेक्नोलॉजी मिशन क्या है, तो ये चार पॉइंट लेके आप ग्यारह मार्क्स का आंसर भी इजीली लिख सकते हो। अब हम चलते हैं अब हम चलते हैं नेक्स्ट सिल्क इंडस्ट्री की तरफ। ये बड़ी मोस्ट पॉपुलर सी इंडस्ट्री है। यहाँ पे आपने देखा होगा कुछ इस तरह से सिल्क दिखता है, अलग अलग कलर का सिल्क होता है। जो विमेंस होती हैं, खासकर साउथ इंडिया के विमेंस, उनको बहुत ही ज़्यादा सिल्क पसंद होता है। और अगर आप इसकी बात करते हो, ये बड़ा कॉस्टली टेक्सटाइल होता है क्योंकि ये हैंड वोवन होता है। इसकी वजह से इसका सीधा का सीधा कॉम्पिटिशन कहाँ से आता है, जो रेयन होता है सिंथेटिक फाइबर से होता है। अब हम यहाँ पे जाके देखते हैं जो सिल्क इंडस्ट्री है, इस सिल्क की खोज कहाँ पे करी गई थी। आप जल्दी से कमेंट करके बताओगे कि किस कंट्री में सिल्क की खोज करी गई थी, कमेंट करके मुझे बताइए। अब उसके बाद हम जाके देखते हैं कि जो सिल्क इंडस्ट्री है इसकी खोज जिस कंट्री में हुई थी, लेकिन एट प्रेजेंट में अगर हम बात करते हैं कि बाय वॉल्यूम हम बात करें कि बाय वॉल्यूम जो सबसे ज़्यादा सिल्क का प्रोड्यूसर कौन है, चाइना है। लेकिन अगर हम वैरायटीज़ की बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा वैरायटी वाइज सिल्क का प्रोडक्शन कौन करता है, तो इंडिया करता है। अब यहाँ पे दो बातें अलग अलग हैं। जैसे सपोज करिए कि आप दो दुकानों पर जाते हो, आप हो आप गए कहाँ पे, रामलाल की मिठाई की दुकान पे गए। किसकी दुकान है? रामलाल की मिठाई की दुकान है। एक किसकी है? श्यामलाल की मिठाई की दुकान है। रामलाल ने क्या बोला कि मैं तो बस सर रस मलाई बनाने में क्या हूँ, उसको एक्सपर्ट हूँ, क्लियर। लेकिन जैसे मैं श्याम श्यामलाल की दुकान पे जाता हूँ तो ये रसमलाई भी बनाता है और ये क्या बनाता है, समोसे भी बनाता है, ये कचौड़ी भी बनाता है, गुजिया भी बनाता है, और जो भी मिठाइयाँ आपको पसंद हैं वो सारी की सारी मिठाइयाँ इस लिस्ट में ऐड कर लो। वैसे भी क्वारंटाइन में कोई मिठाई नहीं मिलने वाली, पर जो आप मुंह में पानी बस लेके आते रहो। तो यहाँ पे अगर हम बोलेंगे कि सबसे ज़्यादा रसमलाई का उत्पादन कौन करता है, तो वो कौन करता है, रामलाल करता है। लेकिन सबसे ज़्यादा प्रकार की जो मिठाई है उनका उत्पादन कौन करता है, श्यामलाल करता है। तो ये वही वाली बात है कि कितने टाइप का होता है। कई बार लोगों को जो आपके पास होता है बल्क में पसंद आता है, और कई बार लोगों को टाइप पसंद आते हैं। तो इंडिया जो है वो डिफरेंट टाइप में आगे है। और जो अगर हम बात करते हैं तो इंडिया क्या बन गया, श्यामलाल बन गया, और चाइना क्या बन गया, रामलाल बन गया। तो चाइना की जो डिस्कवरी है वो, सॉरी सिल्क की जो डिस्कवरी है वो चाइना में हुई थी, इस बात को आपको याद रखना है। आपका आंसर एकदम सही है। तो यहाँ पे रामलाल और श्यामलाल का एग्जाम्पल आप याद रखना। जो रामलाल कौन है, वो चाइना है, ये बल्क में प्रोडक्शन करता है, और इंडिया क्या है, श्यामलाल है, ये क्या करता है, काफ़ी सारी वेराइटीज़ के सिल्क का उत्पादन करता है। अब हम यहाँ पे जाके देखते हैं कि सिल्क की वैरायटीज़ कौन कौन सी होती हैं। अगर इंडिया ज़्यादा वैरायटीज़ का उत्पादन करता है तो वैरायटीज़ कौन कौन सी हैं। तो चार तरह की मेजर वैरायटीज़ होती हैं, कमर्शियल वैरायटीज़ होती हैं। पहली होती है मलबरी, दूसरी होती है ओक तसर और ट्रॉपिकल तसर। या आप तसर याद रख सकते हो, तसर कितने प्रकार का होता है, ओक होता है और दूसरा आपके पास होता है ट्रॉपिकल तसर होता है। अब उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट कौन सा होता है, मूंगा, ये तीसरा और चौथा कौन सा होता है, एरी। इसको आपको याद रखना पड़ेगा, चारों के चारों हमेशा याद रखना, मलबरी, तसर, मूंगा और इरी, ये चार प्रकार के जो सिल्क होते हैं, सिल्क भारत में पाए जाते हैं। अब हम देखते हैं कि सिल्क है, ये सिल्क बनता कैसे। ये जो आपके पास होता है ये पत्तियां होती हैं, ये जैतून की पत्तियां होती हैं। इन पत्तियों पे हम क्या करते हैं, सिल्क वॉर्म को हम पालते हैं, और सिल्क वॉर्म को पालने की जो प्रोसेस होती है उसको हम क्या बोलते हैं, सेरीकल्चर बोलते हैं। याद रखना जो सिल्क वॉर्म है उनसे सिल्क को एक्सट्रैक्ट करने की प्रोसेस जो होती है वो क्या कहलाती है, सेरीकल्चर। इनको हम पत्तों पर बैठाते हैं, जो सिल्क वॉर्म होते हैं उनको आप पत्तों पे बिठाते हो और ये पत्ते को खाते हैं और खाने के बाद ये क्या करते हैं, एक जो फाइबर होता है उसको एक्सक्रीट करते हैं, एक प्रोटीन को एक्सक्रीट करते हैं। अब ये क्या करते हैं, अपने चारों तरफ यहाँ पे जो आपको एक बल्क दिख रहा है इसके अंदर क्या करता है, जो कीड़ा होता है वो इसके अंदर होता है, जो वॉर्म है वो इसके अंदर होता है और अपने चारों तरफ क्या बन, क्या बनाता है, वो प्रोटेक्टिव, प्रोटेक्टिव शेल बनाता है। ये कुछ इस तरह की शेल आपको दिखाई दे रही है। बाद में जाके क्या होता है, ये कीड़ा उसके अंदर बैठता है क्योंकि उसे डर लगता है कि एक्सटर्नल कोई उसे थ्रेट ना पहुंचाए। बाद में हम इन बॉल्स को इकट्ठा करते हैं जिनके अंदर ये वॉर्म्स ऑलरेडी होते हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं, इन बॉल्स को बॉइल्ड वाटर जो होता है, खौलता हुआ जो पानी है, उस खौलते हुए पानी में हम डाल देते हैं। इस खौलते हुए पानी में जब आप डालते हो तो ये जो, जो फाइबर है ये एकदम लंबे थ्रेड में बन जाता है और जो कीड़ा था वो कीड़ा क्या हो जाता है, बॉयल हो जाता है और बॉयल होने के बाद वो ऊपर तैरने लगता है और हम इन कीड़ों को हटा देते हैं। इसलिए हर एक बार आपको अलग-अलग कीड़ों की ज़रूरत होती है और ये कीड़े पालने की साइंस अपने आप में अलग है, सेरीकल्चर साइंस आपकी अलग है। तो याद रखना जो सिल्क प्रोडक्शन है वो सिल्क प्रोडक्शन आपके पास कैसे किया जाता है, वो ये जो बड़ी-बड़ी बॉल्स होती हैं जो कि आपके पास सिल्क वॉर्म होते हैं वो बनाते हैं, इनको पानी में डाला जाता है और उसके खौलते हुए पानी में बॉइल्ड वाटर में डाला जाता है, उसका सिल्क को एक्सट्रैक्ट किया जाता है। और सिल्क आया कैसे था चाइना में, उसकी एक छोटी सी स्टोरी है। एक महारानी ही थी, वो क्या कर रही थी, चाय पी रही थी। चाय का आविष्कार भी कहाँ पे हुआ था, चाइना में हुआ था। तो महारानी ने क्या करा, गार्डन में चाय पी रही होंगी और महारानियों वाले शौक लोग क्या करते हैं, कुछ कुछ लोग जिनको चाय की, चाय के दीवाने नहीं होते वो लोग चाय को छोड़ के चले जाते हैं। मेरे और आप जैसे लोगों की मैं बात नहीं कर रहा। तो यहाँ पे आप जाके देखोगे तो उन लोगों ने क्या करा, वो गार्डन में बैठी हुई थी, उन्होंने देख, उन्होंने देखा कि दूर कहीं कुछ अच्छा सीन दिख रहा था तो उन्होंने अपनी चाय को वहीं पे छोड़ दिया और वो कहीं चले गई। और ऊपर एक शेड बना हुआ था, एक ऊपर शेड बना हुआ था, उसमें से क्या हुआ, ये जो बॉल थी वो बॉल आके उनकी चाय में गिर गई। जैसे बॉल आके चाय में गिरी, वो चाय बहुत ज़्यादा गर्म थी, उसकी वजह से ये पूरी की पूरी बॉल खुल गई और बॉल खुलने के बाद कीड़ा ऊपर तैर रहा था। महारानी आई, उन्होंने कीड़े को हटाया, उसका इस फाइबर को देखा तो उन्होंने देखा इस फाइबर में बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंथ है और ये चमक रहा है। इस चमक के कारण उन्होंने सोचा कि इससे टेक्सटाइल बन सकता है और इस तरह से चाइना में सिल्क का, सिल्क की डिस्कवरी हुई थी और चाइना लीडिंग प्रोड्यूसर भी है सिल्क का। और इसको एक बात और याद रखना है, सिल्क इतना ज़्यादा पॉपुलर था कि हमारा जो पुराना जो ट्रेड रूट था एंशिएंट इंडिया, एंशिएंट वर्ल्ड में चलता था, उसको हम क्या बोलते थे, एंशिएंट सिल्क रूट भी बोलते थे। इस बात को आपको याद रखना है। ssc वाले जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो सिल्क इंडस्ट्री का स्टार्टिंग चाइना से हुई थी, चाइना लीडिंग प्रोड्यूसर है, ये प्रीलिम्स का क्वेश्चन है। और ये जो अलग अलग वेराइटीज़ हैं ये भी सीधी रट लेनी है। कई बार पूछा जाता है कि तसर किसकी वैरायटी है, मूंगा किसकी वैरायटी है, इरी किसकी वैरायटी है, ओक किसकी वैरायटी है, ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, खासकर मलबरी में भी क्वेश्चन ये बनता है। तो अब हम जाके देखते हैं कि ये अलग-अलग जो प्रकार के जितने भी सिल्क हैं कहाँ-कहाँ पे उत्पादित किए जाते हैं। तो जैसे मैं मूंगा सिल्क की बात करता हूँ तो मूंगा सिल्क को हम क्या बोलते हैं, गोल्डन शीर बोलते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा महंगा होता है, ये असम और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में उत्पादित किया जाता है। मूंगा कहाँ पे उत्पादित किया जाता है, सबसे महंगा होता है ये मूंगा, याद रखना, असम और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में उत्पादित किया जाता है।
जैसे ही मैं मलबरी की बात करता हूँ, इंडिया में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन मलबरी सिल्क का किया जाता है और ये मलबरी सिल्क कर्नाटका में, आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु, मतलब सारे के सारे साउथ इंडिया वाले स्टेट्स में इसका उत्पादन किया जाता है। उसके अलावा वेस्ट बंगाल, जम्मू कश्मीर, इन सब में जो है मलबरी का उत्पादन किया जाता है। उसके बाद हम जाते हैं तसर के पास। जैसे तसर के पास जाते हैं तो सेंट्रल इंडिया जो आपके पास है, जैसे झारखंड है, छत्तीसगढ़ है, बिहार, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, यहाँ पे तसर का उत्पादन किया जाता है। याद रखना, जैसे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में हम गए तो वहाँ पे कौन, कौन सा हो गया आपका, मूंगा हो गया। उसके बाद अगर हम साउथ इंडिया में गए तो मलबरी हो गया। तसर सेंट्रल इंडिया जो आपके सेंट्रल ईस्ट इंडिया और सेंट्रल इंडिया में आपके पास हो गया, और कई सारी जगहों पे भी पाया जा सकता है, ऐसा नहीं कि बाकी सारी जगहों पे नहीं मिलेगा, मैं जनरल लोकेशन आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट जो आपके पास इरी क्वालिटी का सिल्क है, ये मेजरली असम में उगाया जाता है, या जो असम जैसे आप नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट जब भी आप देखते हो तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के बाद जब आप वेस्ट बंगाल साइड मूव करने लगते हो, जो वेस्ट बंगाल वाला एरिया है, उड़ीसा वाला एरिया है और जो बिहार वाला एरिया है और कुछ पार्ट ऑफ असम वाला एरिया है, वहाँ पे इरी का उत्पादन किया जाता है। असम में अगर नॉर्थ ईस्ट के बाद अगर और ईस्ट साइड में जाओगे तो फिर कहाँ पे पहुँच जाते हैं, मूंगा के पास पहुँच जाते हैं। असम और बाकी सारे eastern state, north eastern state में मूंगा का उत्पादन किया जाता है। असम के वेस्ट साइड जैसे ही आप आओगे, बिहार, वेस्ट बंगाल और जो उड़ीसा है वहाँ पे इरी का उत्पादन किया जाता है। इसके बाद और आप वेस्ट की तरफ जाओगे तो फिर जो उत्पादन है वो तसर का किया जाता है, और साउथ में आओगे तो मलबरी का उत्पादन किया जाता है। ऑल इन ऑल भारत में सबसे महंगा कौन सा होता है, मूंगा होता है। मूंगा प्रीशियस ज्वेल भी है, शायद आपको पता होगा। और उसके बाद अगर आपको पता है कि जो मलबरी सिल्क है, मलबरी सिल्क सबसे ज्यादा उत्पादित किया जाता है, क्वांटिटी वाइज जो है वो कौन सा है, मलबरी है, इसको आपको याद रखना है। अब हम जाके देखते हैं कि पॉपुलर सेंटर्स कौन कौन से हैं भारत में सिल्क उत्पादन करने के। इन सेंटर्स में आपको याद रखना है, सबसे पहले मैं सबसे बड़े सेंटर के पास जा रहा हूं। सबसे ज्यादा सिल्क का उत्पादन कौन सा राज्य करता है, कर्नाटका राज्य करता है। इसमें आपको कोई भी डाउट नहीं रखना, कर्नाटका सीधा का सीधा आपको लगा के आना है। कर्नाटका राज्य सबसे ज्यादा सिल्क का उत्पादन करता है। कौन कौन से एरिया जो आपके पास हैं, ये जो बेंगलुरु और इसके चारों तरफ के जो एरिया हैं वो कर्नाटका में सिल्क उत्पादन सिल्क सेंटर के नाम से जाने जाते हैं। उसके बाद हम जाते हैं तो और साउथ इंडिया में आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश वाले पूरे के पूरे एरिया आपको एक या दो आपको याद रखना है। कर्नाटका में हसन का नाम और याद रख लेना, इनके अलावा हसन मदुरई जो आपके पास है उसका नाम आपको याद रखना है, हसन मदुरई, ये दोनों बहुत मोस्ट पॉपुलर सेंटर हैं। गुंटूर भी एक मोस्ट पॉपुलर सेंटर है कर्नाटका में। और उसके बाद ये पूरी की पूरी लिस्ट है, क्या इस लिस्ट में सारी चीजें आपको याद रखनी है, बिगनो आपको याद नहीं रखनी। इस लिस्ट में मध्य प्रदेश नहीं लिखा हुआ जो मोस्ट इंपोर्टेंट है उसको आपको याद रखना है। जो मध्य प्रदेश है वहां पे काम, मध्य प्रदेश जो आपके पास है अशोकनगर डिस्ट्रिक्ट में चंदेरी नाम की जगह है, वहां पे जो सिल्क है मेन सेंटर है मध्य प्रदेश का। उसके बाद यहाँ पे कांचीपुरम जरूर याद रख लेना। ये जो कांचीपुरम है ये एक साड़ी है और ये साड़ी को जीआई टैग भी मिला हुआ है, ये कहाँ पे है, तमिलनाडु में है। और जो मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश की जो साड़ी है उसको भी जीआई टैग मिला हुआ है, वो भी आपको याद रखना है, सेरीकल्चर में आपको याद रखना है। अब यहाँ पे आपको याद जो जो रखना था सिल्क इंडस्ट्री मैंने आपको क्या बताया समराइज करने में कि जो सिल्क इंडस्ट्री इसकी शुरुआत चाइना से हुई, चाइना लीडिंग प्रोड्यूसर है, इंडिया वैरायटी वाइज सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है। चार प्रकार की वैरायटीज मिलती हैं। कैसे उत्पादित किया जाता है, इसका प्रोडक्शन क्या कहलाता है, सेरीकल्चर, सिल्क वॉर्म को पाला जाता है, क्लियर, कोकून प्रोसेस के द्वारा इसको हम क्या करते हैं, सिंथेसाइज करते हैं। चार तरह के सिल्क अलग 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 सेंटर्स मैंने आपको बता दिए, ये पॉपुलर सेंटर्स हैं जहां जहां पे प्रोडक्शन किया जाता है। चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, लेकिन आपको मैंने पहले ही बता दिया कि कहाँ कहाँ याद रखना है। कर्नाटक आपको याद रखना है, आपको कांचीपुरम याद रखना है और आपको मध्य प्रदेश याद रखना है। ये जो आप वेस्ट बंगाल में मुर्शिदाबाद भी आप याद रख सकते हो। इसके अलावा आपको याद रखना है नहीं रखना वो आपकी स्वायत्तता है, वो आपकी ऑटोनॉमी है, चाहो तो रखो नहीं तो बिल्कुल मत रखो। अब यहाँ पे करंट अफेयर में एक न्यूज़ आई थी, न्यूज़ पुरानी है अभी की नहीं है, 2019 की न्यूज़ है। यहाँ पे अगर आप जाओगे उन्होंने बोला था त्रिभुवन जो सिल्क साड़ी है उसको हमने क्या दिया, दे दिया था, जीआई टैग दे दिया था। याद रखना, तो त्रिभुवन, त्रिभुवन की जो साड़ी है उसको जीआई टैग से नवाजा गया था, इसको आपको याद रखना पड़ेगा। ये कहाँ की है, चेन्नई की साड़ी है, तमिलनाडु में चेन्नई में एक साड़ी बनती है। तो काफ़ी सारी साड़ीज को जीआई टैग प्रदान किया गया है। अब ये जीआई टैग क्यों दिया गया उसकी मैं आपको बात, बात करता हूँ, विश्लेषण करता हूँ। जैसे आप सिल्क इंडस्ट्री के पास जाते हो तो ये सिल्क इंडस्ट्री है, ये पहले एंशिएंट टाइम में इतनी पॉपुलर क्यों हुई थी? क्योंकि सबको मोहम्मद शाह रंगीला बनना था। रंगीला इन द सेंस जो राजा महाराजा थे वो चमकीले कपड़े पहनना चाहते थे कोई हमेशा, क्योंकि जो कॉटन टेक्सटाइल है वो पुअर लोग पहनते थे, गरीब लोग पहनते थे, उनके कपड़े चमकते नहीं थे। राजा महाराजा हमेशा क्या चाहते थे, जो आपके पास चमक धमक चाहते थे, तो वो सिल्क इंडस्ट्री को बहुत ही ज़्यादा बढ़ावा देते थे। लेकिन यहाँ पे अगर बात करते हो प्रेजेंट एरा में जैसे ही हम पहुँचते हैं तो प्रेजेंट एरा में दिक्कत क्या हो गई कि प्रेजेंट एरा में और ज़्यादा चमकने वाली चीज़ें आ गई। और ज़्यादा चमकने वाली चीज़ें मतलब सिंथेटिक फाइबर आपने देखा होगा कि वो एकदम सस्ता आता है और सस्ता आने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा चमकता है, उसकी जो शाइनिंग होती है ज़्यादा होती है। तो जो जिसे हम चाइनीज़ सिल्क भी बोलते हैं, इस चाइनीज़ सिल्क में हमारे जो सिल्क है उसकी बुरी तरीके से वॉट लगा दी। अब इसका होता क्या है कि जब भी आप ओरिजिनल सिल्क की साड़ी भी खरीदने जाते हो तो दुकानदार आपको बुद्धू बना देता है, आपको डुप्लीकेट साड़ी दे देता है, और जैसे आप उसको एक दो बार पहनते हो तो उसका कंफर्ट आपको फील नहीं होता और आप सिल्क को गाली देने लग जाते हो। ऐसा ना हो तो यूज़र एक्सपीरियंस है वो हमेशा फ्रेंडली बना रहे, इसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का करती है जो जीआई टैग है उसको प्रदान कर रही है। मध्य प्रदेश में अगर हम जाते हैं तो चंदेरी की साड़ी को ऑलरेडी जीआई टैग मिला हुआ है और त्रिभुवन सिल्क साड़ी को भी जीआई टैग मिला हुआ है। इस बात को आपको याद रखना है, बड़े अच्छे से याद रखना है। प्रॉब्लम प्रॉस्पेक्ट्स मैंने आपको बताई दी है। इसके प्रॉब्लम प्रॉस्पेक्ट्स क्या हैं, एक तो ये लेबर इंटेंसिव है, दूसरा जो आपके पास है ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली है, तीसरा अगर हम बात करते हैं इसमें फेकनेस बहुत ज़्यादा है, या जो काउंटरफीट प्रोडक्ट हैं वो बहुत ज़्यादा मिल रहे हैं, चाइनीज़ प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा मिल रहे हैं। ये सारे के सारे प्रॉब्लम्स हैं। प्रॉस्पेक्ट्स क्या हैं, इस इंडस्ट्री को वर्ल्ड में सभी लाइक करते हैं, हम एक्सपोर्टर बन सकते हैं, बस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस पर ध्यान देती रहे। ये क्या है इसके प्रॉस्पेक्ट्स हैं। अब इसकी हम बात करते हैं नेक्स्ट इंडस्ट्री की तरफ हम जा रहे हैं जो हमारी जो हमारी नेक्स्ट इंडस्ट्री है वो कौन सी है? वुलन टेक्सटाइल इंडस्ट्री। अब ये इंडस्ट्री आपके दिल से जुड़ा हुआ मुद्दा है। दिल से जुड़ा हुआ मुद्दा क्यों है? क्योंकि सर्दियों में हम तो नहाते नहीं हैं। शायद आपको, आप में से बहुत सारे लोग होंगे, कौन-कौन सर्दियों में डेली नहाता है वो जल्दी से कमेंट करके बताओ। अदरवाइज हम में से बहुत सारे लोग हैं जो डेली नहीं नहाते, इसकी वजह से इंडिया में ये इंडस्ट्री का डेवलपमेंट ज़्यादा नहीं हो पाया। तो सबसे पहले वुल और वुल टेक्सटाइल इंडस्ट्री की हम बात करते हैं तो इसमें आपको एक दो बातें जाननी चाहिए। इंडिया एक ट्रॉपिकल कंट्री है और यहाँ पे जो विंटर्स होते हैं वो तीन से चार महीने के लिए आते हैं। अब तीन से चार महीने के लिए जो विंटर्स आते हैं वो भी सिर्फ और सिर्फ नॉर्थ इंडिया में आते हैं, साउथ इंडिया में वो विंटर्स नहीं आते। और जो वुलन टेक्सटाइल है उसका डेवलपमेंट कहाँ पे होता है? जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा विंटर, ग्रिम विंटर्स होते हैं, वहाँ पे डेवलपमेंट होता है। अब जो तीन से चार महीने के लिए जो विंटर्स आते हैं, इन विंटर्स में हम क्या करते हैं, वुलन टेक्सटाइल का यूज़ करते हैं। लेकिन जब आप वुलन टेक्सटाइल का यूज़ करते हो तो वो क्या है, यहाँ पे वुलन टेक्सटाइल में दिक्कत क्या है कि हम हमारी पुरानी स्वेटर्स को उठा लेते हैं, पुरानी जैकेट्स को उठा लेते हैं, हम नई जैकेट्स को पहनते ही नहीं है। मतलब क्या है, इंडिया में डिमांड बहुत कम है। आप भी सारे के सारे I think पुरानी स्वेटर्स का यूज़ करते होगे। और हम नई स्वेटर खरीदते कब हैं? जब हमारा जो विंटर सीजन है गुजर जाता है, ग्वालियर के मेले में जाते हो, जब विंटर सीजन गुजर जाता है तो फिर वो आपको 50% डिस्काउंट, 60% डिस्काउंट में वो आपको प्रोडक्ट दे रहा होता है, तब जाके अगले साल के लिए हम उसका स्टॉक करते हैं। रिसेंट ईयर्स में आप बिल्कुल भी उनको नहीं खरीदते। I think सभी इसका ऐसा ही करते होंगे, बहुत ही कम लोग हैं जो शुरुआत इनिशियल डेज में जाके जैकेट्स को खरीदते हैं। इसका मतलब क्या है, मेजर सेटबैक आपके पास यही हो गया, साउथ इंडिया में डिमांड नहीं है, नॉर्थ इंडिया डिमांड नहीं करता, इसकी वजह से। और दूसरा आपके पास क्या है कि इस इंडस्ट्री के पास दिक्कत यह भी है कि रॉ मटेरियल नहीं मिलता, क्योंकि हमारे यहाँ जो जो वुल है उसकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी नहीं होती, क्वालिटी वाइज जो हमारा वुल है वो कहीं पे भी रेस्ट नहीं करता। सबसे अच्छी क्वालिटी का जो वुल है वो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, याद रखना। और वुलन टेक्सटाइल में एक और याद याद रखना जो आपके पास mppsc के एफएलटी में पूछा गया था, सबसे बड़ा प्रोड्यूसर कौन है, तो वो आपके पास चाइना है। सबसे ज़्यादा प्रोड्यूसर कौन करता है, सबसे ज़्यादा प्रोड्यूसर कौन करता है, चाइना आपके पास प्रोड्यूस करता है। अब याद रखना एक और बात कि सबसे ज़्यादा नेचुरल वुल कौन प्रोड्यूस करता है, वो आपके पास है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में एक वैरायटी पाई जाती है जिसको हम बोलते हैं मरीनो वुल बोलते हैं। तो मरीनो मरीनो नाम की एक शीप पाई जाती है, उससे सबसे अच्छे काइंड का वुल आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हम जाके देखते हैं कि सबसे ज़्यादा वुल है वो कौन सा स्टेट प्रोड्यूस करता है। एक तो वुल है और दूसरा वुलन टेक्सटाइल है। सबसे ज़्यादा वुल कौन प्रोड्यूस करता है, राजस्थान नाम का स्टेट प्रोड्यूस करता है, इस बात को आपको याद रखना पड़ेगा। उसके बाद जम्मू कश्मीर, आपने जो बकरवाल हैं, गद्दीज हैं, उनका नाम सुना होगा, वो लोग रियरिंग करते हैं। कर्नाटका करता है, गुजरात करता है, उत्तर प्रदेश। सबसे ज़्यादा लेकिन कौन करता है, राजस्थान। आपके यहाँ पे भी आपने देखा होगा बकरी चराने वाले, भेड़ चराने वाले राजस्थान से आते हैं। तो Rajasthan is the leading producer of wool in India. India में सबसे ज़्यादा वुल का उत्पादन कौन करता है, राजस्थान करता है। विश्व में चीन करता है, लेकिन चीन सिंथेटिक वुल का प्रोडक्शन करता है। सबसे ज़्यादा नेचुरल वुल का प्रोडक्शन कौन करता है, ऑस्ट्रेलिया करता है। इवन ऑस्ट्रेलिया के बारे में ऐसा कहा जाता है कि अगर ऑस्ट्रेलिया के एक बार के एक साल के वुल प्रोडक्शन को देखोगे तो हमारी पृथ्वी की सरकमफेरेंस के सात गुना ऑस्ट्रेलिया वुल का प्रोडक्शन करता है। अब हम जाके देखते हैं कि जो वुल की प्रोडक्टिविटी है इंडिया में दिक्कत कहाँ पे है।
वो ऑल ओवर दी वर्ल्ड अगर हम देखते हैं कि एक शीप लगभग लगभग साढ़े तीन किलो वुल देती है, लेकिन हमारे यहाँ जो शीप होती है वो सिर्फ और सिर्फ 800 ग्राम जो बाल हैं वो देती है, जिससे वुल बनता है। मतलब हमारे यहाँ जो प्रोडक्टिविटी है उसकी बहुत ही ज़्यादा कमी है वर्ल्ड वाइड लेवल पे। और अगर हम जाके देखते हैं कि मेजर पॉपुलर सेंटर्स इंडिया में कौन कौन से हैं, तो मेजर पॉपुलर सेंटर्स कहाँ पे हैं? लुधियाना में है। लुधियाना अम्बाला वाला जो क्लस्टर है पंजाब में सबसे ज़्यादा वुलन टेक्सटाइल के लिए जाना जाता है। प्रीलिम्स का मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन यही हो गया वन डे एग्जामिनेशन का कि सबसे ज़्यादा वुलन टेक्सटाइल डेवलपमेंट, डेवलपमेंट कहाँ पे हुआ है? लुधियाना में हुआ है। I think आप सब अगर जम्मू कश्मीर गए हो या नॉर्थ इंडिया गए हो तो लुधियाना पड़ता है बीच में। ये टेक्सटाइल के लिए, वुलन टेक्सटाइल के लिए जाना जाता है और इसकी वजह से यहाँ पे पॉल्यूशन भी बहुत ज़्यादा है, पॉल्यूशन रेट भी यहाँ पे ज़्यादा है। तो all in all woollen textile industry में मैंने आपको क्या पढ़ा है एक बार मैं आपको समराइज कर देता हूँ। तो वुलन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है इंडिया में अच्छे से डेवलप नहीं हुई क्योंकि हमारी रिक्वायरमेंट कम होती है। क्लियर, इंडियन पर्सनस हैं वो कम रिक्वायरमेंट, सबसे पहला डिमांड भी कम है और दूसरा रॉ मटेरियल की सप्लाई भी कम है, इसकी वजह से कंस्ट्रेंट है। रॉ मटेरियल सबसे ज़्यादा कहाँ से आता है? राजस्थान से आता है और उसके बाद अगर हम जाके देखते हैं जम्मू कश्मीर, गुजरात वगैरह से ये रॉ मटेरियल आता है। उसके बाद हम देखते हैं कि वर्ल्ड वाइड लेवल पर सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कौन करता है? चाइना करता है। नेचुरल का कौन करता है? ऑस्ट्रेलिया करता है। प्रॉब्लम्स क्या है? हमारी प्रोडक्टिविटी बहुत ही कम है। हमारे इंडिया में क्लस्टर कहाँ पे है? लुधियाना में सबसे ज़्यादा क्लस्टर कंसंट्रेटेड हैं। इस बात को हमें याद रखना है। जो भी बोल रहे हैं डेली नहाते हैं, सर्दियों में अपॉर्चुनिटी मिलती है, नहीं नहाना चाहिए मेरे हिसाब से तो। बाकी आप जो फॉलो करना चाहो, इंडिया डेमोक्रेसी है, चाहो तो नहाओ, लेकिन रोज़ रोज़ नहाओगे तो पाप पड़ेगा। यहाँ पे जैसे हम बात करते हैं, नेक्स्ट है कि जो नेक्स्ट इंडस्ट्री जो आपके पास है वो कौन सी है? पेपर पल्प इंडस्ट्री है, पेपर इंडस्ट्री है। अब पेपर का यूज़ कहाँ पे किया जाता है? पेपर का यूज़ बच्चों को तंग करने के लिए एग्जामिनेशन में किया जाता है। एग्जामिनेशन में आपको लिखवाते हो, बुक्स बनाई, पता नहीं किसने बनाई, लेकिन जिसने भी बुक बनाई उसने बहुत बुरा किया, अच्छा नहीं किया, ना होती बुक ना होती बांस और ना ही बजती बांसुरी। तो यहाँ पे याद रखना, जो बुक्स बनाने में, पैकेजिंग इंडस्ट्री में इसका यूज़ किया जाता है, इंसुलेशन इंडस्ट्री में इसका यूज़ किया जाता है और उसके बाद जो आपके पास कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है उसमें यूज़ किया जाता है। ये कुछ पेपर के जो आपके पेपर है उसके यूज़ हैं। बनाया किस किस से जाता है? रॉ मटेरियल कहाँ से ड्राइव होता है? बेम्बू से ड्राइव होता है, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। अब उसके बाद नेक्स्ट जो आपके पास है सलाल वुड है, जो सला भाई, इसके बाद अगर आप जाओगे तो मतलब जितने भी आपके पास वुडी प्लांट्स होते हैं वहां से हम क्या करते हैं, पेपर पल्प को ड्राइव करते हैं। इस बात को आपको याद रखना है। और एक और बात आपको याद रखनी है कि इंडिया में जो पेपर, पेपर है, पेपर इंडस्ट्री अच्छे से विकसित नहीं है। कारण क्या है? कारण ध्यान से सुन लो क्योंकि कहीं नहीं मिलेगा कारण जो मैं आपको बता रहा हूँ। कारण ये है कि इंडिया में कौन से फॉरेस्ट सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं? ट्रॉपिकल ड्राई वेट डिसिडियस और ड्राई डिसिडियस फॉरेस्ट जो आपके पास होते हैं वो यहाँ पे पाए जाते हैं। मतलब पर्णपाती वन जो हैं भारत में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। और पर्णपाती वन कैसे होते हैं? सॉलिड होते हैं, ये कठोर वन होते हैं और कठोर होने के कारण ये जो वन होते हैं इनको बुरादे में तब्दील करना, इनको छोटे-छोटे पीसेस में बांटना बड़ा डिफिकल्ट होता है, इसमें खर्चा आता है और इस खर्चे के कारण हमारी जो इंडस्ट्री है वो ज़्यादा विकसित नहीं है। कहीं-कहीं कुछ-कुछ एरियाज़ में हमारी इंडस्ट्रीज़ विकसित है और ख़ासकर नोट बनाने के लिए, जो करेंसी बनाने के लिए जो पेपर यूज़ होता है वो तो अभी भी हम इम्पोर्ट कर रहे हैं, कनाडा से इम्पोर्ट कर रहे हैं। इस बात को आपको याद रखना है। अब हम देखते हैं कि इंडस्ट्री की शुरुआत कहाँ से हुई। ये जो इंडस्ट्री है इसकी शुरुआत श्रीरामपुर वेस्ट बंगाल से हुई 1812 से। 1812 से इसकी शुरुआत हुई थी, याद रखना। अब ये जो उद्योग है मेजरली तमिलनाडु राज्य में चला गया, तमिलनाडु वगैरह। इसका डिस्ट्रीब्यूशन मैं आपको बताता हूँ। जैसे हम जाते हैं महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, असम, इन सारे के सारे राज्यों में इसका डिस्ट्रीब्यूशन चला गया। अब हम जाके देखते हैं कि महाराष्ट्र में कहाँ कहाँ पे, महाराष्ट्र में ये पूरे के पूरे एरियाज हैं। इसमें आपको याद क्या क्या रखना है, एक तो जो नागपुर है वो याद रखना है, और उसके बाद हम यहाँ पे बात करते हैं के जो तुमूर है ये आप याद रख लेना, ये एक दो सेंटर ही याद रख लेना। मुंबई, पुणे ये तो हमेशा रिपीट हो रहे हैं, तो ये तो आप रामबाण है, ये तो आप कहीं पे भी डाल सकते हो, कल्याण भी आप याद रख सकते हो। ये कुछ कुछ इंपॉर्टेंट सेंटर्स हैं, सारे के सारे रट्टा नहीं मार रहे हैं। उसके बाद आंध्र प्रदेश की हम बात करते हैं तो आंध्र प्रदेश में आप जैसे पहुंचते हो तो आंध्र प्रदेश में करनूल वाला जो एरिया है, नेल्लोर वाला एरिया है, इसमें से भी एक दो आप याद रख लेना, एक दो एरियाज। अब मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश में मोस्ट पॉपुलर इसके एरिया आपको जरूर याद रखने हैं। इसके एरिया में अगर आप जाओगे तो साउथ वाला एरिया है जो मध्य प्रदेश का, उसमें इसका उत्पादन किया जाता है। जैसे बैतूल वाला एरिया आपके पास है, छिंदवाड़ा वाला एरिया है, वहां पे कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। अब यहाँ से जैसे असम में जाओगे तो असम में बैम्बू जो आपके पास होता है, उस बैम्बू से जो है जो कॉटन टेक जो सॉरी पेपर है उसका उत्पादन किया जाता है। अब यहाँ पे एक दो बातें और अच्छे से रट्टा मार लेना कि मध्य प्रदेश में दो फैक्ट्रीज हैं, इन फैक्ट्रीज को आपको याद रखना है। एक तो प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से पहली फैक्ट्री आपको याद रखनी है, कहां पे लगाई गई थी, वेस्ट बंगाल में लगाई गई थी। दूसरा आपको क्या याद रखना है कि जो बैंक नोट्स होते हैं वो कहां पे प्रिंट होते हैं, देवास में प्रिंट होते हैं। हालांकि सबको पहले से ही रट्टा लगा हुआ है, देवास में हम बैंक नोट को, बैंक नोट होते हैं उनको प्रिंट करवाते हैं, और उसका सिक्योरिटी प्रिंटिंग मिल जो आपके पास है वो कहां पे है, होशंगाबाद में। दो पेपर इंडस्ट्री से दो। तीसरा आपको याद रखना है नेपा, आपको नेक्स्ट आपको याद रखना है बुरहानपुर का नेपा नगर। नेपा नगर में क्या है, जो आपका न्यूज़पेपर होता है, जो कि आजकल आप बिल्कुल भी नहीं पढ़ते, वेस्टेज जा रहा है, न्यूज़पेपर है उसकी इंडस्ट्री लगी हुई है। तो जो यहाँ से कुछ क्वेश्चन बने ना बने आपकी mppsc में, ये क्वेश्चन जरूर बनता है कि मध्य प्रदेश के कौन कौन से क्षेत्र हैं जो, जो कागज है, कागज के उत्पादन के लिए उसके प्रयोग के लिए जाने जाते हैं। तो होशंगाबाद सिक्योरिटी प्रिंटिंग मिल के लिए जानी जाती है, देवास बैंक नोट के लिए जाना जाता है, और जो नागपुर जो आपके पास नेपा नगर है वो किस लिए जाना जाता है, अखबारी कागज के लिए जाना जाता है। क्लियर? तो ये सारी की सारी बातें आपको याद रखनी थी। अब हम नेक्स्ट जो आपके पास है, नेक्स्ट हम देखते हैं कि इंडस्ट्रियल रीजन्स ऑफ इंडिया कहाँ कहाँ पे कौन कौन से हैं। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रख लेना, और मैं इसमें आपको डिटेल ज़्यादा नहीं पढ़ा रहा।
क्यों नहीं पढ़ा रहा, कारण मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि सारी इंडस्ट्री हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं और ये ऑलरेडी UPSC में मेंस का क्वेश्चन बन चुका है, mppsc में बन चुका है। वनडे एग्जामिनेशन में इससे क्वेश्चन नहीं बनता, वनडे एग्जामिनेशन में सिर्फ एक क्वेश्चन बनता है, वो मैं आपको बता दूंगा, और बाकी सारे आपको कुछ भी रट्टा नहीं मारना। एक एक करके हम देखते हैं इंडस्ट्रियल रीजन्स को। सबसे पहला जो इंडस्ट्रियल रीजन है वो कौन सा है, मुंबई पुणे वाला इंडस्ट्रियल रीजन। ये वाला जो है इसको हम बोलते हैं पहला। इस मुंबई पुणे में मैंने आपको बताया कि सबसे पहला कॉटन टेक्सटाइल यहाँ पे विकसित है। उसके बाद अगर आप बात करोगे तो पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज में विकसित है, मैंने आपको बताया था। एग्रीकल्चर बेस्ड इंडस्ट्री यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा विकसित है, मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री भी है। तो सारी इंडस्ट्रीज को इसमें डाल देना, जो पुराना लेक्चर पड़ा हुआ था उसी के साथ मुंबई पुणे क्लस्टर आपका पूरा हो जाएगा। नेक्स्ट जो आपके पास है बेंगलुरु तमिलनाडु रीजन। तो जैसे बेंगलुरु तमिलनाडु के पास अगर आप जाओगे तो ये आपके पास दूसरा आ गया बेंगलुरु तमिलनाडु रीजन। इसमें मैंने आपको पहले ही बताया था IT industry के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री के लिए पॉपुलर है, मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री की अगर हम बात कर रहे हैं तो आयरन इंडस्ट्री और मैग्नीज के लिए पॉपुलर है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट, मैंने आपको कॉटन टेक्सटाइल और सिल्क टेक्सटाइल पढ़ाया, उनके लिए सेंटर बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। उसके बाद हम चलते हैं तीसरा हुगली रीजन। ये वाला जो रीजन है इसको हम क्या बोलते हैं, हुगली रीजन बोलते हैं। ये सबसे ज़्यादा जूट टेक्सटाइल के लिए जाना जाता है। जूट के बाद अगर आप जाओगे तो जूट के बाद ये पूरा का पूरा एरिया एग्रीकल्चरल इंडस्ट्रीज के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। नेक्स्ट जो आपके पास है अहमदाबाद वडोदरा रीजन। अहमदाबाद वडोदरा के पास जाओगे तो ये पूरा का पूरा क्षेत्र है, ये चौथे नंबर का क्षेत्र है अहमदाबाद से वडोदरा। यहाँ पे पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री है, यहाँ पे मैंने आपको मैनचेस्टर बताया, कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। उसका मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री जिसमें salt industry most popular industry है, वो इस रीजन में आपको देखने को मिलती है। नेक्स्ट जो आपका रीजन है, याद रखना एक और चार को मिलाने के लिए हमने बुलेट ट्रेन भी चलाई है। ट्रांसपोर्ट ऑफ इंडिया में जाके देखना, वहां पे आपको बुलेट ट्रेन मिल जाएगी और आपको पता चलेगा कि रियल में बुलेट ट्रेन हमने मुंबई से लेके अहमदाबाद तक क्यों चलाई, कारण क्या है, क्योंकि ये दो बड़े इंडस्ट्रियल रीजन को जोड़ती। नेक्स्ट प्रीलिम्स के हिसाब से मोस्ट इंपोर्टेंट इंडस्ट्रियल रीजन जो आपके पास है वो कौन सा है, छोटा नागपुर इंडस्ट्रियल रीजन। जैसे छोटा नागपुर इंडस्ट्रियल रीजन के पास जाओगे तो झारखंड वाला एरिया, झारखंड के बाद उड़ीसा वाला कुछ एरिया इसके अंडर में आता है छोटा नागपुर। याद रखना इसे mineral rich belt of India भी बोलते हैं और सबसे ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ का डेवलपमेंट हुआ है वो यहीं पे हुआ है। यहाँ पे जितनी भी इंडस्ट्री पाई जाती है वो अधिकतर इंडस्ट्री मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री होती हैं, जिनको हम आयरन इंडस्ट्री बोलते हैं, मैग्नीज इंडस्ट्री बोलते हैं, एल्यूमिनियम इंडस्ट्री। ये सारी की सारी इंडस्ट्रीज का डेवलपमेंट सबसे ज़्यादा कहाँ पे हुआ है, छोटा नागपुर। क्यों? क्योंकि ये मिनरल रिच हिंटरलैंड है, सबसे ज़्यादा मिनरल्स छोटा नागपुर के पठार में पाए जाते हैं। तो ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से किसे जो खनिजों की भूमि कहा जाता है, तो छोटा नागपुर का पठार होता है, उसे खनिजों की भूमि कहा जाता है। क्लियर, या सॉइल ऑफ द मिनरल्स भी इसे कहा जाता है। अब याद रखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, नेक्स्ट रीजन की तरफ चलते हैं, वो है आपका छठवें नंबर का विशाखापत्तनम गुंटूर। तो ये आपके पास विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में और गुंटूर को कनेक्ट करने वाला छठवां इंडस्ट्रियल रीजन है। अगेन सारी की सारी बातें वही आ गई, यहाँ पे केजी बेसिन मैंने आपको बताया था, कृष्णा गोदावरी बेसिन यहाँ पे है, तो पेट्रोकेमिकल हब हो गया। उसका बाद गुंटूर के पास जाओगे तो गुंटूर में मैंने आपको बताया था आयरन रिजर्व्स मिलते हैं, तो मिनरल इंडस्ट्रीज हो गया। गुंटूर में मैंने कॉटन बताया, गुंटूर में मैंने सिल्क बताया, तो ये सारी की सारी इंडस्ट्रीज का कंसंट्रेशन आपका यहाँ पे हो गया। नेक्स्ट जो आपके पास है सातवां, गुड़गांव दिल्ली मेरठ, ये पूरा का पूरा रीजन है, ये है गुड़गांव दिल्ली मेरठ वाला रीजन, सातवें नंबर वाला रीजन आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे याद रखना कि सबसे ज़्यादा जो आपके गुड़गांव वाला जो क्षेत्र है ये आजकल आईटी इंडस्ट्री के लिए जाना जाता है। आईटी के बाद जो आपके पास है, आईटी के बाद जो नेक्स्ट इंडस्ट्री आती है वो इंडस्ट्री है जो मारुति, जैसे आप देखोगे व्हीकल इंडस्ट्री जो आपके पास होती है, डेट्रॉइट के नाम से भी जानते हो। चेन्नई जो आपके पास है उसे भारत का डेट्रॉइट कहते हैं, नॉर्थ इंडिया का डेट्रॉइट गुड़गांव को कहते हैं और मध्य प्रदेश का डेट्रॉइट पीतमपुर को कहते हैं। तो ये वाला जो रीजन है ऑटोमोबाइल प्रोडक्शन के लिए जाना जाता है, ऑटोमोबाइल प्रोडक्शन। और जो आपके पास अगर आप जाके देखोगे ये वाला पूरा का पूरा रीजन, यहाँ पे रिसोर्सेज बहुत कम है, मिनरल्स बहुत कम है, लेकिन ये मार्केट ओरिएंटेड रिसोर्सेज यहाँ पे या मार्केट ओरिएंटेड है, जो जो मार्केट में कंजम्पशन की जरूरत है वो सारे के सारे उद्योग यहाँ पे लगाए जाते हैं। लास्ट जो इंडस्ट्रियल रीजन है वो कौन सा है आपका आठवें नंबर का, कोल्लम से, जो कोल्लम से तिरुवनंतपुरम वाला रीजन जो कि आपका कहाँ पे आता है, केरला में आता है। अब कोल-, कोल्लम से लेके तिरुवनंतपुरम वाला रीजन है ये क्यों जाना जाता है, मैंने आपको थोरियम रिजर्व्स बताए थे, शायद आपको याद होंगे, थोरियम रिजर्व्स के लिए जाना जाता है। और वेस्टर्न घाट में अगर आप जाओगे तो आयरन रिजर्व्स यहाँ पे मिलते हैं। उसके बाद यहाँ पे कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री का डेवलपमेंट है, इन सब के कारण ये इंडस्ट्रियल रीजन जाना जाता है। तो मैप पे आपको सारे के सारे इंडस्ट्रियल रीजन बनाने हैं और ये हो गया आपकी mppsc का 11 मार्क्स का क्वेश्चन कंप्लीट। क्लियर। क्वेश्चन ऐसा आएगा कि आपको इंडिया में जो इंडस्ट्रियल रीजन्स हैं उनके बारे में डिटेल अकाउंट देना है। तो डिटेल अकाउंट में मैंने 8 मैंने लिस्ट करवा दी है, लेकिन 8 के 8 के मैं नोट्स आपको नहीं देने वाला, आपको थोड़ा सा दिमाग यूज़ करना है, पता है थोड़ा सा कम है लेकिन यूज़ करोगे तो बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे जैसे क्या करोगे आप, जो पुरानी चीज़ें हैं उन पुरानी चीज़ों को एडअप करते जाओगे, दिमाग लगाते जाओगे, हाँ मुंबई में मैंने ये पढ़ाया था, बेंगलुरु में मैंने ये पढ़ा था, ये सारी की सारी चीज़ें जैसे आप पढ़ते जाओगे, ऐड करते जाओगे, तो ऐड करने के साथ साथ ही क्या होगा, आपके इंडस्ट्रियल रीजन बन जाएंगे। जैसे मैंने प्लॉट करे, मैंने प्लॉट करने वाला मैप नहीं लिया, जैसे ही मैंने यहाँ पे ड्रॉ करी है ना सारी चीज़ें, आप भी वैसे ही ड्रॉ करोगे। आप कोई भी मैप ऐसा गूगल से नहीं उठाओगे जहाँ पे पहले ड्रॉ है, आप खुद मैप बनाना सीखोगे और मैप बनाने के साथ उसको ड्रॉ करोगे, तब जाके आपका आंसर पूरा होगा। अगर आप इन सारी चीज़ों डिटेल्स हैं उन डिटेल्स को अगर आप ऐड कर दोगे तो मेरे ख्याल से आपको 8 मार्क्स तक मिल सकते हैं। 11 मार्क्स में मैप बनाओगे, ये सारी की सारी चीज़ें लिखोगे, तब जाके आपको इतने सारे मार्क्स मिलेंगे। अब क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 1, ये है आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन, पूरे के पूरे 1 लाख रुपए के लिए। आपको पता है आपको क्या करना है, जल्दी से आंसर देना है। Question number 1, which among the following is the closest to the meaning of, uh, जो सेल्वीकल्चर। तो सेल्वीकल्चर है उसका जो मतलब क्या होता है, सबसे पहला है, कल्टीवेशन ऑफ सिल्क वॉर्म, दूसरा होता है cultivation of textile, uh, uh, textile crops, next आपके पास है फॉरेस्ट डेवलपमेंट, नेक्स्ट है कल्टीवेशन ऑफ टिम्बर। जो सेल्वीकल्चर है, सेल्वीकल्चर उसका मीनिंग क्या होता है? जल्दी से आप कमेंट करके मुझे बताने वाले हो, सेल्वीकल्चर का मीनिंग क्या होता है। आपका एकदम सबका आंसर सेल्वीकल्चर है, उसका आंसर जो आपके पास है वो फॉरेस्ट डेवलपमेंट। इसको मैंने क्वेश्चन में क्यों लिया है, कारण क्या है आपका, कारण मैं आपको बताता हूं, क्योंकि एक तो मैंने आपको बताया सेरीकल्चर। सेरीकल्चर क्या होता है, सिल्क वॉर्म का कल्टीवेशन होता है या सिल्क वॉर्म की रियरिंग। कल्टीवेशन तो हम नहीं करते, उनकी रियरिंग करते हैं। तो सेरीकल्चर और सेल्वीकल्चर में आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना। क्लियर। सेल्वीकल्चर अलग है और सेरीकल्चर अलग है। सेरीकल्चर किससे रिलेटेड होता है, सिल्क वॉर्म से रिलेटेड होता है, इसको आपको याद रखना है। अब उसके बाद हम बात करते हैं, आपने में भी पढ़ा होगा कि वुडी प्लांट्स, लेकिन एक सिंपल सी बात आपको याद रखनी है कि वुडी प्लांट्स आप कब पढ़ोगे, जब आप साइंस पढ़ रहे होगे। और साइंस जो आपको, जब भी आप साइंस पढ़ रहे होगे तब आप एकदम डीप डीप में चले जाते हो, इतने डीप में क्वेश्चन नहीं आते। अगर आपको देखना है क्वेश्चन कैसे आते हैं तो आपके पास लूसेंट ऑब्जेक्टिव नाम की किताब है, उसमें आप जाओ, काफ़ी सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए हुए हैं। अगर इतना डीप वो पूछ रहा है कि वुडी प्लांट है, हर्ब्स है, श्रब्स है या स्पेशल काइंड ऑफ रिंग वाला प्लांट है, इतने डीप में ना तो अपने क्वेश्चन आते हैं, ना तो हमें बायोलॉजी पढ़नी है, ना तो साइंस पढ़नी है। और अगर आपके एग्जाम में आती है, मैं ये बिल्कुल नहीं बोल रहा कि नहीं आती, आपके एग्जाम में कहाँ तक आता है वो आप आपके जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं उन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को जाके करोगे। सबसे पहले जाना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखना, अगर वो इतना डीप में पूछ रहा है तो ही पढ़ना, अदरवाइज एक वर्ड में पीएचडी हो सकती है। महात्मा गांधी जो है उस वर्ड पे 200 लोगों ने पीएचडी कर रखी है, हर एक चीज़ पे पीएचडी हो सकती है। बाल की खाल खिंच सकती है, आप चाहो तो खींच सकते हो और नहीं चाहो तो आप आपके एग्जाम के लिए पढ़ सकते हो, वो आपकी चॉइस है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके पास है, most of the jute mills in India are located in which state? Chhattisgarh, West Bengal, Assam and Orissa. ये पूरा 5 लाख के लिए क्वेश्चन है। आपका सबका आंसर एकदम सही है, वो है West Bengal, exact answer West Bengal. Next question जो आपके पास है, when was the first modern paper mill of the country setup? जो <clears throat> मॉडर्न टेक्स्ट, जो आपके पास मॉडर्न पेपर मिल आपके पास है, इसको कब सेटअप करा गया था, इसका आपको आंसर बताना है। पेपर मिल ऑलरेडी मैंने आपको बताया था, यहाँ पे आप याद रखोगे। मॉडर्न पेपर मिल को कब सेटअप करा गया था, सबका आंसर सही है। थर्ड का आंसर जो आपके पास होगा वो क्या हो गया, 1812। यहाँ पे आपने शुरुआत करी गई थी सबसे पहले पेपर मिल की, और अब ये पूरा डिसेंट्रलाइज पेपर मिल है, कई सारी जगहों पे हम पेपर मिल को लगाते हैं। इसका आंसर क्या हो गया, बी। अब इसके बाद हम मुद्दे की बात करते हैं। हमारे मुद्दे की बात क्या है, आज का जो मेंस का क्वेश्चन है वो ये है। काफ़ी सारे लो-, लोगों के क्वेश्चंस को मैंने चेक नहीं करा, इस सेशन के बाद मैं क्वेश्चंस को चेक करूंगा, सबके रिव्यू कर दूंगा। आप कैम स्कैनर ऐप से मुझे स्कैन करके भेज देना। क्वेश्चन ये है, discuss the significance of woollen textile industry, In the employment generation, employment generation में वुलन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है उसका क्या महत्व है, and economic growth of in India, मतलब भारत के आर्थिक वृद्धि में और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन में वुलन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है उसके क्या महत्व है या उसकी कौन क्या भूमिका है, उसको आपको वर्णन करना है। तो यहाँ पे आपको देखना है, सबसे पहला की पॉइंट कहाँ पे मिल गया, वुलन टेक्सटाइल से। दूसरा की पॉइंट यहाँ पे क्या मिल गया आपको, की पॉइंट्स देख लेने। पहला कौन सा हो गया, वुलन टेक्सटाइल। दूसरा क्या हो गया आपके पास, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, और तीसरा आपके पास क्या हो गया, इकोनॉमिक ग्रोथ। तो ये जो आपके पास लिमिटेड नहीं रखना सिर्फ और सिर्फ इकोनॉमिक ग्रोथ, मतलब आपको यहाँ पे इकोनॉमिक्स इन्वॉल्व करनी है। दूसरा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, ये भी किसका topic है, इकोनॉमिक्स का आपके पास topic है। अब उसके बाद हम बात करते हैं वुलन टेक्सटाइल है तो ये ज्योग्राफिकल है। तो यहाँ पे याद रखना सिग्निफिकेंस में वुलन टेक्सटाइल में मैंने आपको जो जो बातें बताई थी वो सारी की सारी बातें आपको एग्जैक्टली यहाँ पे लिख देनी है, जैसे भी आप लिखना चाहो लिख देनी है। और उसके बाद थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स भी लिख देनी है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा लिए गए सॉल्यूशंस को भी लिख देना है। अगर आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे कभी भी बता, अगले लेक्चर में हम इसको डिस्कस कर लेंगे। आज की जो जितनी भी आपके पास इंडस्ट्रीज़ हैं वो सारी की सारी खत्म हो गई। अब कुछ इंडस्ट्रीज़ हैं जैसे आपके पास जो, जो इंडस्ट्री है कांच ग्लास इंडस्ट्री जो आपके पास है वो इंडस्ट्री मैंने नहीं कराई। कुछ छोटी-छोटी इंडस्ट्रीज़ हैं, इन इंडस्ट्रीज़ को आपको खुद ही घर पे बैठ के पढ़ना है, एक एक दो दो लाइन में कवर हो जाती हैं। जैसे ग्लास इंडस्ट्रीज़ है, इसका यूज़ कहाँ पे किया जाता है, बैंगल्स बनाने में। आपने गाना भी सुना होगा चूड़ी खनकाई रे, शायद आपने गाना सुना हो, नहीं सुन, नहीं सुना तो बॉलीवुड में कई बार चूड़ी का यूज़ किया गया है। तो जो चूड़ियाँ हैं वो किससे बनाई जाती हैं, ग्लास से बनाई जाती हैं। और जो फैजाबाद है वो चूड़ी कैपिटल ऑफ इंडिया भी जाना जाता है, ग्लास कैपिटल ऑफ इंडिया भी जाना जाता है, वहाँ पर ग्लास वर्क बहुत ज़्यादा किए जाते हैं। जो फैजाबाद है उसको आपको याद रख लेना ग्लास में। और ऐसे ही एक जो कोई भी बुक आपके पास है ज्योग्राफी की, उसमें इंडस्ट्रीज नाम का topic जरूर पढ़ना। मैंने जो भी पढ़ाया है उसके बाद बस एक बार आपको पढ़ना है, एक घंटा लगेगा। और believe me from zero level से हीरो लेवल तक कोई भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाएगा, ना तो प्री का बाहर जाएगा और ना ही मेंस का बाहर जाएगा। और यही सोल ऑब्जेक्टिव है हमारे यहाँ डिटेल में पढ़ने का, अदरवाइज पॉइंटर फॉर्म में तो हर कोई आपको हर एक जगह पे पढ़ा ही रहा है। क्लियर? आई होप ये लेक्चर आपको क्लियर हो गया होगा। और अगर कोई भी इशू आपको है तो आप कमेंट करके बता सकते हो। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल नए topic के साथ, जो topic हमारा होगा census in India. Census in India के बारे में है हम पढ़ेंगे। I hope you have enjoy your learning. आज के लिए इतना ही, थैंक यू। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मजे करिए।